पीपल फार्म में हम बेसाहरा कुत्तों की नसबंदी करते हैं। लेकिन हमसे बहुत से लोग पूछते हैं कि हम ये क्यों करते हैं। कई लोगों को लगता है कि नसबंदी करवाना जानवर के प्राकृतिक स्वभाव के खिलाफ है। उन्हें लगता है कि उन्हें अपनी स्वभावक जीवन जीने में बाधा आती होगी। इस ब्रह्म को naturalistic fallacy कहते हैं यानि जो भी प्राकृतिक है वो सही है। लेकिन ये नियमित रूप में सही नहीं है। असल में शायद ही कोई होगा जो अपने जीवन को इस ब्रह्म के आधार पर जीता है। अगर ये बात सच होती तो कुट्टो को पालतु बनाकर घर में रखना गलत होता। कुट्टे इस दुनिया में कुछ 15,000 साल पहले आये थे। इंसान ने जान बूच कर कुट्टो को अपने जरूरत अनुसार ढाल लिया। अगर आज की तारीक में हमने एक पालतु कुट्टे को जंगल में छोड़ दिया, तो वो बिना इंसानों की मदद के बच नहीं पाएगा। यहां तक की सड़क के बेसहारा कुट्टे भी हमारे बचे कुचे खाने पर निर्भर रहते हैं। कुट्टो की नस्पंदी करवाने के कई फायदे हैं। पहली बात, नस्पंदी के बाद कुट्टे स्वस्थ रहते हैं। नस्बंदी कराने के बाद कुछ प्रकार के करक्योग होने की संभावना घड़ जाती है, जैसे की breast cancer या ovarian cancer. ये hormones को भी नियंत्रित करता है, चाहे वो male हो या female. ये फायदे पालतु कुट्टों पे भी लागू होते हैं, जिनमें hormones के कारण अक्सर मनोदशा में बदलाव आ जाता है. नर कुट्टे बिना नस्बंदी के ज्यादा आक्रमक हो जाते हैं और अपना territory माग करते रहते हैं. मादा कुट्टे जब हीट पे होते हैं, तब वो बहुत आक्रमक हो जाते हैं, इस समय उन्हें बाहर घुमाना भी मुश्किल पढ़ जाता है. उन्हें या तो अपने डॉक को डाइपर पहनाना पड़ता है, या पूरा घर खून-खून हो जाता है. नस्बंदी से ये सब रोका जा सकता है. सड़क के फीमेल डॉक्स के लिए प्रेग्नेंट होना काफी खतरनाक हो सकता है. ज़्यादा तर फीमेल डॉक्स जन देने के बाद और बच्चों को दूद पिलाने के बाद बहुत ज़्यादा दुरबल हो जाती हैं. दूसरी बात, नस्बंदी से बेसहारा कुत्तों की भावनात्मक पीडा भी घट जाती है. जब फीमेल स्ट्रे डॉक्स हीट में आती हैं, तो मेल डॉक्स उनका बिल्कुल पीछा नहीं छोड़ते और उनका जीना मुश्किल कर देते हैं. जब एक फीमेल डॉक्स जन देती है, उस पर आपार दवाव होता है कि वह अपने बच्चों का पालन पोशिन कर सके. सड़क पर जन में 95 प्रतिशद बच्चे एक साल होने से पहले ही मर जाते हैं. तो इतना सब सेहने के बावजूब फीमेल स्ट्रे डॉक्स को अपने बच्चों को या तो बिमारी या गाड़ी के नीचे आने के कारण मरते हुए देखना पड़ता है. बेसहारा बच्चों की माब बनना कोई आसान बात नहीं है. उन्हें बहुत कश्ट सेना पड़ता है. नस्बंदी से ये दर्द कम हो सकता है. ना सिर्फ फीमेल डॉक के लिए, बलकि उसकी सब अजात पपीज के लिए भी. आखरी बात, अगर आपकी पालतू फीमेल डॉक गर्वती हो भी जाए, तो ना सिर्फ आपको उन सारे बच्चों के लिए घर ढूनने पड़ेंगे, वो सब बच्चे ऐसे घरों में जाएंगे, जहां शायद एक बेसहारा बच्चे को जग़ मिल जाती. तो अगर कुटा आपका खुटका हो या बेसहारा, उनकी नस्बंदी करवाना उन पर महरबानी करना होगा. नस्बंदी पर अधिक जानकारी के लिए आप अपने नस्दी की आनिमल रेस्क्यू या वेट से संपर्ग करें.